हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Alka, associate professor in GD girls college, आपकी जूलॉजी की टीचर हूँ और आपको पेपर फर्स्ट पढ़ा रही हूँ। बीएससी फर्स्ट के स्टूडेंट्स का है ये वीडियो। और हम आज जो टॉपिक ले रहे हैं वो है मोलस्का, संघ मोलस्का, phylum Mollusca के बारे में हम पढ़ेंगे। इसके आज मैं characteristic features बताऊंगी और इसको किस, किस आधार पर आगे वर्गीकृत किया गया है ये बताऊंगी इस संघ के बारे में। और अभी तक हमने पिछले संघ, उसमें आपने वीडियो में पढ़ा था संघ ऑर्थोपोडा के बारे में, उसके characteristic features मैंने बताए थे, फिर उसका क्लासिफिकेशन मैंने बताया था। I hope आपने पढ़ा होगा वो। और थोड़ा बड़ा है वो फाइलम, तो उसको थोड़ा पढ़ने में टाइम लगेगा, दो बार में पढ़ना पड़ेगा आपको। अब आज हम पढ़ते हैं संघ मोलस्का। ये भी बहुत ही इजी फाइलम है, आप पढ़ते आ रहे हैं ट्वेल्थ से। तो इसका चलिए फटाफट अपन इंट्रोडक्शन मैं बताती हूँ आपको, और फिर उसके बाद अपन characteristic features जो हैं वो हम आज पढ़ेंगे। तो इसका जो जनरल इंट्रोडक्शन वो ये है कि मोलस्का के जितने भी मेंबर्स हैं बच्चों, इनका जो शरीर है वो बहुत कोमल होता है और खंडविहीन होता है इनका शरीर। और इनके शरीर के चारों ओर एक कड़ी संरचना पाई जाती है, कवचनुमा स्ट्रक्चर पाया जाता है जो कि कैल्शियम कार्बोनेट का बना है। इससे ढका रहता है इनका शरीर, या यूँ कहिए कि प्रोटेक्टेड रहता है इससे, कवच से। इस संघ को जो मोलस्का का नाम है वो जॉन्स्टन नाम के साइंटिस्ट ने नाम दिया था इन जंतुओं को कि मोलस्का। और इस संघ के जंतुओं के अध्ययन को जो है वो मेलिकोलॉजी कहते हैं। और इन जंतुओं के ऊपर जो कवच पाए जाते हैं उसके अध्ययन को कॉन्चोलॉजी कहते हैं। तो दो टर्मिनोलॉजी आपको याद रखनी है। अब इसके लक्षण के बारे में अपन पढ़ते हैं। तो इनका जो शारीरिक संगठन है वो अंगतंत्र कोटि का होता है। अंगतंत्र कोटि का मतलब अब जो ऑर्गन्स हैं वो मिलकर सिस्टम बना रहे हैं, उस लेवल का होता है शारीरिक संगठन। ये जो जंतु हैं ये त्रिस्तरीय होते हैं। ट्रिप्लोब्लास्टिक कहने का मतलब देहगुही होते हैं, इनमें सिलोम होते हैं, सिलोमेट होते हैं ये, और ये खंडविहीन होते हैं। कुछ को छोड़कर ये सभी खंडविहीन होते हैं और इनमें द्विपार्श्व सममित पाई जाती है। इनका शरीर कोमल होता है और सिर, मेंटल और विसरल मांस में इनका शरीर जो है वो विभेदित होता है या विभक्त होता है। मेंटल की उपस्थिति संग मोलस्का की विशेषता होती है और कवच और देह के बीच में ये उपस्थित भित्ति जो है ये प्रावर कहलाती है या मेंटल कहलाती है।
और बच्चों ये जो मेंटल है ये ही कवच का श्रावण भी करती है। तो चलिए आगे पढ़ते हैं हम। इनमें जो पेशीय पाद होता है या मस्कुलर फुट होता है इसमें, उसके द्वारा ये गमन करता है, बिल बनाता है और तैरने में और जो पानी की सतह पर तैरने में ये इसको सहायता प्रदान करता है Mollusca के जंतुओं को। पेशीय पाद, मस्कुलर फुट। इसके बाद है देह गुहा। देह गुहा जो है डिजनरेटेड होती है, ह्रासित होती है इसमें और मुख्य रूप से ये जो देह गुहा है ये पेरिकार्डियल कैविटी, गोनोसील और रीनोसील के रूप में निरूपित हो जाती है। तो ये मुख्य बात है, ये आप ध्यान रखिएगा कि सीलोम जो है वो हृदयावरणी गुहा, जनन गुहा और वृक्क गुहा में निरूपित हो जाती है। पेरिकार्डियल कैविटी, गोनोसील और रीनोसील। अब नेक्स्ट जो इसका करेक्टर वो है वो ये है कि शरीर के अग्रभाग में स्पष्ट सिर पाया जाता है और कुछ को छोड़कर इनमें नेत्र पाए जाते हैं, सिंपल आइज जिसको बोलते हैं, स्पर्शक पाए जाते हैं, टेंटिकल्स इंग्लिश में बोलेंगे, और दूसरे इनमें संवेदांग पाए जाते हैं, सेंसरी ऑर्गन्स पाए जाते हैं हेड रीजन में। सिंपल आइज, टेंटिकल्स और संवेदांग इनमें पाए जाते हैं। अब है मेंटल जो है वो जनरली मस्कुलर होता है होता है, मोटा होता है। और ये जो मेंटल है ये अंदर के जितने भी ऑर्गन्स हैं, अंतरांग पुंज जो हैं या विसरल मांस जो है उसको ये घेरे रहता है ये मेंटल। और ये जो विसरल मांस है ये और मेंटल के बीच जो गुहा होती है मेंट उसमें गिल्स पाए जाते हैं। तो ये जो गिल्स हैं ये श्वसन में सहायक होते हैं, ये श्वसनांग हैं इसके संघ Mollusca के प्राणियों के। अब ये पाचन तंत्र जो है वो पूर्ण विकसित होता है। पूर्ण विकसित पाचन तंत्र उसे कहते हैं बच्चों जिसमें माउथ से एनस तक सभी ऑर्गनों, जैसे माउथ है, बकल कैविटी है, फेरिंग्स, इसोफेगस है, और उसके बाद स्टमक, इंटेस्टाइन और एनस, ये सब अगर जिसमें पाए जाते हैं ये अंग, वो जो पाचन तंत्र होता है वो पूर्ण कहलाता है, कंप्लीट कहलाता है। और इसमें भी डेवलप टाइप का पाचन तंत्र पाया जाता है। डेवलप टाइप के मतलब ये है कि इसमें पाचक ग्रंथियां पाई जाती हैं, डाइजेस्टिव ग्लैंड्स जिसको बोलते हैं। इसके अलावा इसमें लिवर पाया जाता है और इसके अलावा इसमें पैनक्रियाज भी पाए जाते हैं, हिपेटोपैनक्रियाज पाया जाता है, क्योंकि दोनों एक दूस-, एक दूसरे से लिपटे रहते हैं, फ्यूज्ड फॉर्म में होते हैं इसमें।
अब इसकी मुख गुहा में एक विशिष्ट अंग पाया जाता है जो कि कहलाता है रेतनांग, या इसको रेड्यूला भी कहते हैं। कुछ को छोड़कर ये सभी मेंबर्स में रेड्यूला पाया जाता है। रेड्यूला जो है ये मुंह में पाई जाने वाली ऐसी संरचना है बच्चों जिसपे कि क्यूटिकुलर टीथ लगे होते हैं, और ये जो पाए, ये जितने भी Mollusca के प्राणी हैं वो हर्बीवोर होते हैं ये, और जो पानी में पाई जाने वाली वनस्पति है उसे खाते हैं। तो उस वनस्पति को कुतरने के लिए इनमें जो विशेष टाइप का ये ऑर्गन पाया जाता है जिसे कि रेड्यूला कहते हैं, और इसमें क्यूटिकुलर टीथ होते हैं, तो आराम से कुतर के और इसको ये अंदर और भी ज़्यादा इसको छोटा कर देते हैं, ये जो चर्वण एपरेटस है ये। अब हम लेंगे सर्कुलेटरी सिस्टम। सर्कुलेटरी सिस्टम जो है इसमें खुले प्रकार का पाया जाता है और इसमें हृदय होता है डोर्सल साइड में, जो कि हृदय आवरण से घिरा रहता है, पेरिकार्डियल कार्डियम से घिरा रहता है। और ये जो हृदय है, ये जो टाइप है हार्ट की या हृदय की, ये मायोजेनिक टाइप का हृदय होता है। इसमें पेशी पेशीय हृदय होता है। आ, कहने का तात्पर्य ये है कि हृदय में जो धड़कन है वो प्रारंभ करने का गुण जो है वो हृदय पेशियों में होता है, और तंत्रिकाएं केवल हृदय के धड़कन दर का नियमन करती हैं, धड़कन को प्रारंभ नहीं करती। तो अब नेक्स्ट जो अपना लक्षण है वो है कि इसमें जो रक्त है वो रक्तहीन या नीले रंग का होता है, और ये नीला रंग जो है वो हीमो हीमोसाइनिन नामक श्वसन वर्णक के पाए जाने के कारण होता है। ये श्वसन वर्णक या रेस्पिरेटरीज को पिगमेंट भी कहते हैं। हीमोसाइनिन की वजह से इसका रंग जो है वो नीले रंग का होता है। हीमा हीमोसाइनिन जो है इसके अंदर जो धातु पाई जाती है वो कॉपर होती है, और ये ऑक्सीजन को कैरी करने का काम करती है। अब नेक्स्ट जो अपना लक्षण है वो है कि इसमें श्वसन जो है त्वचा द्वारा होता है, गिल्स द्वारा होता है। इसके अलावा लंग्स द्वारा भी इनमें Mollusca जंतुओं में श्वसन होता है। बच्चों कभी इस एग्जाम्स में एक एक दो दो नंबर के भी क्वेश्चंस आते हैं, तो उसमें ये पूछ सकते हैं आपसे कि स्व Mollusca के प्राणियों में श्वसन किसके द्वारा होता है, तो आप सीधा लिख सकते हैं कि इनमें श्वसन त्वचा द्वारा, गिलों द्वारा और फुफ्फुसों द्वारा होता है। रेस्पिरेशन जो है स्किन के द्वारा या फिर बॉडी सरफेस जो जिसको बोलते हैं उसके द्वारा या फिर गिल्स के द्वारा या फिर लंग्स के द्वारा होता है इनमें।
मतलब या इसलिए बोल रही हूँ, या तो उसमें गिल्स होंगे या फिर उसमें केवल लंग्स होंगे, या फिर वो अगर ये दोनों एब्सेंट हुए तो वो त्वचा के द्वारा रिस्पायर करता है। अब इनमें उत्सर्जन जो है इसके लिए इनमें पेयर्ड मेटानेफ्रिडिया या किडनी पाई जाती हैं और इसके अलावा इनमें एक विशेष प्रकार के ऑर्गन्स भी पाए जाते हैं जिसे बोलते हैं organ of Bojanus, organ of Keber, ये पाए जाते हैं। तो ये भी आप नाम ध्यान रखिएगा कि इनके अलावा इनमें वृक्कों के अलावा या किडनीज या मेटानेफ्रिडिया के अलावा Mollusca के जो जंतु हैं उनमें उत्सर्जन बोजेनस के अंग और केबर के अंग से भी होता है। तो ये विशिष्ट उत्सर्जी अंग है और ये अंग जो है ऑर्गन ऑफ बोजेनस, बोजेनस नाम के साइंटिस्ट ने इसे खोजा था और केबर के अंग केबर नाम के साइंटिस्ट ने खोजा था इन विशिष्ट अंगों को जो कि उत्सर्जन करते थे और इन्होंने अपना ही नाम इन ऑर्गन्स को दे दिया। अब ये तो एक मिथ है, कहानी है कि कैसे इनका, इन अंगों का नामकरण हुआ है, ये बता रही हूँ मैं आपको। अब नेक्स्ट अपना लक्षण है वो है इनके तंत्रिका तंत्र में पेयर्ड गैंग्लियन पाए जाते हैं, कनेक्टिव्स पाए जाते हैं। इसके अलावा इनमें कनेक्टिव्स पाए जाते हैं इनमें और कमिशर्स पाए जाते हैं। तो इनमें इन इनके तंत्रिका तंत्र में युग्मित युग्मित गुच्छक मतलब पेयर्ड गैंग्लियन और फिर संयोजनी जो है वो कनेक्टिव्स हो गए और संघाइयाँ जो है वो कमिशर हो गए। तो ये जो है एक समान गुच्छक को जोड़ने वाली जो तंत्रिकाएँ हैं वो तो कमिशर कहलाती हैं और दो असमान अगर गैंग्लियन अगर जुड़ते हैं तो वो फिर कनेक्टिव्स कहलाते हैं। इनमें प्रमुख रूप से हेड मतलब ब्रेन होता है और फिर पीडल गैंग्लियन, मतलब ब्रेन में तो कमी जो होता है ब्रेन गैंग्लियन, पीडल गैंग्लियन और उसके बाद विसरल गैंग्लियंस पाए जाते हैं। अब इनके अंदर इन जंतुओं में नेत्र पाए जाते हैं, इसके अलावा स्टेटोसिस्ट पाया जाता है, संतुलन पुटिकाएँ जिसको बोलते हैं, जो इनको तैरते समय संतुलन प्रदान करती हैं ये। और इसके अलावा स्पर्शक पाए जाते हैं, ऑस्फेरिडियम पाया जाता है जिसे जलेक्षिका भी कहते हैं, ये संविदांग इनमें पाए जाते हैं। एग्जाम में अगर आता है कि Mollusca के संविदांग को बताइए आप, तो आप लिखेंगे इनमें सिंपल आइज पाई जाती हैं, स्टेटोसिस्ट, टेंटिकल्स और ऑस्फेरिडियम इनमें सेंसरी ऑर्गन्स पाए जाते हैं।
अब ये जो ऑस्पेरिडियम है या जलक्षिका है, ये केमिकल कीमोरिसेप्टर है। ये ये पानी की रासायनिक जांच करने वाला विशिष्ट संवेदांग है, रसायनग्राही संवेदांग कहलाते हैं ये। अब है ये जो है पृथक लिंगी होते हैं, मेल फीमेल अलग अलग होता है और इनमें जो है एक, दो या चार जनन ग्रंथियाँ पाई जाती हैं और जनन ग्रंथियों में जनन वाहिकाएँ भी पाई जाती हैं। इनमें निषेचन बाह्य आंतरिक दोनों टाइप का होता है। ये जो है अधिकांशतः अंडे देने वाले प्राणी हैं और कुछ जो है जिन इनका प्रतिशत कम है जो कि शिशु प्रजनक होते हैं या विविपैरिटी में पाई जाती है। इनमें जो क्लीवेज है वो स्पाइरल क्लीवेज पाया जाता है। डेवलपमेंट अप्रत्यक्ष प्रत्यक्ष दोनों तरीके से होता है और अप्रत्यक्ष डेवलपमेंट में लार्वा जो है ट्रोकोफोर पाया जाता है, वेलिजर पाया जाता है या ग्लोजिडियम पाया जाता है। ये भी पूछते हैं कि मोलस्का के लार्वा का नाम बताइए, तो आप फटाक से लिख दीजिएगा ट्रोकोफोर, वेलिजर और ग्लोजिडियम लार्वा। अब है ये जलीय और स्थलीय दोनों आवासों में पाए जाते हैं। मुख्यतः तो जलीय आवास में मिलते हैं, लेकिन स्थलीय आवास उस जगह पाए जाते हैं जहाँ थोड़ा सा दलदल सा हो। अब हम करेंगे इसके वर्गीकरण की बात। तो क्लासिफिकेशन जो है संघ मोलस्का को प्रमुख रूप से छह वर्गों में वर्गीकृत किया गया है और इसके वर्गीकरण का जो आधार है वो है स्ट्रक्चर ऑफ फुट, पाद की संरचना। इसके अलावा पाए जाने वाले श्वसनांग कि किस तरह के इनमें श्वसनांग है, मेंटल किस टाइप की है और कवच की बनावट के आधार पर इसे आगे छः क्लासेस में डिवाइड किया गया है। और ये छः क्लासेस हैं, पहली है मोनोप्लैकोफोरा, दूसरी है एम्फीन्यूरा, तीसरी है स्कैफोपोडा, चौथी है गैस्ट्रोपोडा, पांचवी है पैलेसिपोडा और छठी है सिफेलोपोडा। मैंने बच्चों आपको व्हाट्सएप किए हैं डायग्राम्स और अपन अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इन क्लासेस के बारे में बताऊंगी। आप डायग्राम्स को भी गौर से देखिएगा ताकि ये आपको जो वीडियो है वो जल्दी से समझ आ जाए। Thank you very much बच्चों फॉर वॉचिंग this video.